नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। उत्तर प्रदेश बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। कांग्रेस के महासंपर्क अभियान का समापन हो गया है। बड़ी खबर इस वक्त की, जहां कांग्रेसियों ने गांव-गांव में लोगों से किया संपर्क और इस दौरान लोगों को कांग्रेस काल में हुए विकास कार्यों की जानकारी दी। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, आगामी चुनाव के मद्देनजर कांग्रेस की तरफ से कमर तोड़ तैयारी यहां पर देखने को मिली है, जहां कांग्रेस काल में हुए उपलब्धियों को भी सरकार ने गिनाया है। और बता दें, कांग्रेस के महासंपर्क अभियान का समापन आज हो गया है। इस दौरान कांग्रेसियों ने गांव-गांव जाकर लोगों से संपर्क किया और साथ ही कांग्रेस काल में हुए विकास कार्यों की जानकारी दी। विकास कार्यों के बारे में विस्तार से लोगों को बताया है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, जिस तरीके से अभियान यहाँ पर चल रहे लगातार और इसी बीच अब कांग्रेस के महासंपर्क अभियान का यहाँ पर समापन हो गया है और कांग्रेस ने गांव-गांव में इस अभियान के तहत लोगों से संपर्क किया और कांग्रेस काल में जितने भी विकास कार्य किए गए थे उसकी जानकारी लोगों को दी गई है। और इसी बीच रुक करेंगे एक और बड़ी खबर की ओर, जहां आपको बता दें, टेलर ने एक बाइक सवार को टक्कर मार दी है, जिसकी वजह से हादसे में एक युवती की मौके पर ही मौत हो गई, तो वहीं दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं, जिन्हें अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। फिलहाल पुलिस ने टेलर समेत चालक को अरेस्ट कर लिया है। मड़ियाहू क्षेत्र के सुरैना गांव का पूरा मामला बताया जा रहा है, जहां आपको बता दें, एक ट्रेलर ने बाइक को टक्कर मार दी, जिसकी वजह से एक की मौत तो वहीं कई लोग घायल हो गए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। पुलिस ने इस पूरे मामले में ट्रेलर समेत आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। मड़ियाहू क्षेत्र के सुरैना गांव का पूरा मामला बताया जा रहा है। वहीं आपको बता दें कि कल्याण सिंह का अंतिम संस्कार अलीगढ़ के नौरेरा गांव में 23 अगस्त यानी कल किया जाएगा। इससे पहले आज अलीगढ़ ग्राउंड में उनके शव को अंतिम दर्शन के लिए रखा गया। साथ ही लखनऊ से एयरपोर्ट से कल्याण सिंह का शव अलीगढ़ के लिए रवाना हो गया। इस दौरान उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के निधन पर राजस्थान ने राजस्थान सरकार ने राज्य में दो दिनों के राजकीय शोक का ऐलान कर दिया है। कल्याण सिंह राजस्थान के पूर्व गवर्नर भी रह चुके हैं। तो वहीं आपको बताते चले कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हो गया है। बता दें, कल्याण सिंह का पार्थिव शरीर लखनऊ के चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डे पर पहुंच गया था, जिसके बाद एयरपोर्ट पर उन्हें उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इसी बीच यहां पर से पार्थिव शरीर को अलीगढ़ के लिए ले जाया गया, जहां पर यात्रा में सीएम योगी आदित्यनाथ समेत कई दिग्गज नेता मौजूद रहे। इसके अलावा आपको बता दें, कई मंत्री भी एयरपोर्ट पर मौजूद रहे थे।
और राम मंदिर आंदोलन के झंडा बरादर रहे उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिवंगत कल्याण सिंह के पुत्र राजवीर सिंह ने रविवार को कहा है कि उनके पिता का जन्म ही इस मुहिम के लिए हुआ था। शनिवार रात को दुनिया को अलविदा कह गए नवासी वर्षीय भाजपा नेता कल्याण सिंह के सांसद पुत्र राजवीर सिंह ने लखनऊ स्थित आवास पर उनके अंतिम दर्शन के दौरान ये कहा है। साथ ही लग रहे जय श्री राम के नारों के बीच इशारा करते हुए संवाददाताओं से कहा गया कि मेरे पिता का जन्म इसीलिए हुआ था। राजवीर ने आगे कहा कि वो राम मंदिर निर्माण के लिए प्रतिबद्ध थे और अब वो राम से जा मिले हैं। अब अयोध्या में भव्य राम मंदिर के निर्माण को देखेंगे। वो राम लला के पास पहुँच चुके हैं। इसी बीच बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ यूपी में विधानसभा चुनाव नजदीक आते ही बयानबाजी भी तेज हो गई है। प्रदेश के औद्योगिकी मंत्री सतीश महाना ने विपक्ष पर जोरदार हमला बोला है। सतीश महाना ने सपा नेताओं को तालिबान सोच का बताया। उन्होंने कहा कि महाना शनिवार को औरैया में कार्यकर्ता सम्मेलन में पहुँचे थे, जहाँ महाना ने कहा कि सपा प्रमुख अखिलेश यादव छोटे बड़े सभी दलों में शामिल होकर नतीजा देख चुके हैं। उन्होंने आगे कहा कि अखिलेश जब बड़े दलों के साथ कुछ रहकर नहीं कर पाए तो छोटे दलों के साथ रहकर क्या कर पाएँगे। अखिलेश किसी प्रकार के साथ भी मिल जाएँ, लेकिन बीजेपी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। महाना ने आगे बताया कि सपा के लोग तालिबान के समर्थन में खड़े दिखाई पड़ते हैं। तालिबान के समर्थन में किसी न किसी नेता का बयान आता रहता है और ये बड़ा शर्मनाक है। तालिबान के समर्थक भारतीय संस्कृति के विचार के नहीं हो सकते, ये जनता जान चुकी है। सतीश महाना ने बसपा महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा पर भी निशाना साधा। महाना ने कहा कि बसपा को साढ़े चार साल याद नहीं आया कि किस पर अत्याचार हो रहा है, लेकिन चुनाव के समय सब कुछ याद आने लगा। पूर्व प्रदेश अध्यक्ष लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी ने भी कहा था कि जो खुद मायावती जी के बदल, बगल में नहीं बैठ सकते हैं वो उनके सम्मान की बात करते हैं। साथ ही आपको बता दें, उन्होंने आगे कहा कि इसका एक ही उद्देश्य है कि समाज को बांटकर जाति की राजनीति करो। बीजेपी ने कई योजनाएँ चलाकर दलितों को लाभ पहुँचाया है और सभी को बराबर का हक मिला है। और अब आपको बता दें कि आठ साल की एक बच्ची को हवस का शिकार बना लिया गया और इस दरिंदे को पुलिस ने 48 घंटों के अंदर धर दबोचा है। खबर मैनपुरी के थाना बेवर क्षेत्र की है, जहाँ पर हाल ही में एक बच्ची के साथ हैवानियत को अंजाम दिया गया है। बता दें चलें कि पूरा मामला 18 अगस्त का है, जहाँ पर घर से शौच के लिए निकली ये बच्ची अपनी एक बहन जिसकी उम्र पांच साल है उसके साथ ये दोनों मासूम बहनें खेत में पहुँची, जहाँ एक अज्ञात व्यक्ति बहला फुसला कर उन दोनों को अपने साथ ले गया, जहाँ उसने आठ साल की बच्ची को अपने हवस का शिकार बना डाला है, जिसके बाद से ही इलाके में सनसनी फैल गई और इस पूरी घटना के खुलासे के लिए पुलिस की चार टीमें भी तैनात कर दी गई। पुलिस ने घटना की गहनता से जांच की और सीसीटीवी कैमरों की सहायता से पुलिस इस जघन्य घटना को अंजाम देने वाले आरोपी तक पहुँच गई है। पुलिस ने अभियुक्त को दबोचा और वहीं पर कार्रवाई भी शुरू कर दी। साथ ही आपको बता दें, एसपी अशोक कुमार राय ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर घटना का खुलासा करते हुए बताया कि अभियुक्त का नाम मोनू है और वो कन्नौज के छिबरामऊ का रहने वाला है। ऐसे में एसपी अशोक राय ने आगे भी घटना का खुलासा करने वाली पुलिस टीम को दस हजार रुपए का इनाम देने की भी घोषणा की।
एक सनसनीखेज मामला पिछले दो दिन पहले प्रकाश में आया था, जिसमें दो बच्चियाँ जो कि यद्यप घुमंतु जाति की हैं और ये मॉर्निंग में शौच के लिए जा रही थी, एक आठ साल की थी, दूसरी उसकी छोटी बहन पाँच साल की। तो बच्चियों को देख करके ये अभियुक्त मोनू जो है, इसने समोसा खिला करके और अपने को रिलेटिव बताते हुए, उसकी माँ का रिलेटिव बताते हुए उसको बहला फुसला करके कस्बे से बाहर ले गया और बड़ी बच्ची के साथ इसने जघन्य कांड जो है रेप का किया। इस पर इसके बाद फिर काफ़ी देर बाद पुलिस को जैसे सूचना मिली, तत्काल अभियोग दर्ज करके और इसमें सीसीटीवी फुटेज, क्योंकि अन्य कोई एविडेंस नहीं था, कस्बे में सीसीटीवी फुटेज आठ दस जगहों से पिकअप किए गए और फिर उसको डेवलप करके फिर ये अभियुक्त जो कि छिबरामऊ कन्नौज में बेसिकली रह रहा था, उसको वहाँ से अरेस्ट किया गया।
और उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव के लिए अपने क्षेत्रीय सहयोगियों के साथ गठबंधन मजबूत कर रही भारतीय जनता पार्टी अब जनता दल के साथ भी सीमित तालमेल कर सकती है। बता दें, इस बारे में दोनों ने ही दोनों दलों के वरिष्ठ नेताओं के बीच बातचीत भी हो रही है। साथ ही आपको बता दें, बिहार से सटे उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती लगभग दो दर्जन विधानसभा क्षेत्रों में जदयू का प्रभाव ज्यादा माना जाता है। भाजपा और जदयू के बीच गठबंधन बिहार तक सीमित है। उत्तर प्रदेश में पूर्व में भाजपा और जदयू के बीच गठबंधन रहा है, लेकिन बीते कुछ सालों से दोनों दलों के बीच कई चुनावी तालमेल नहीं हुआ। ऐसे में भाजपा नेता इसकी वजह उत्तर प्रदेश में जदयू की जनाधार न होना मानते हैं, लेकिन सामाजिक समीकरणों को देखते हुए इस बार दोनों दलों के नेताओं के बीच बातचीत हो रही है। और गोंडा में स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों द्वारा वैक्सीन लगाने को लेकर एक नया विवाद सामने आया है। बता दें, एक बड़ी लापरवाही देखने को मिली, जिस दौरान वैक्सीन लगवाने गए युवक को पहले कोविशील्ड की पहली डोज लगाई गई, उसके बाद कोवैक्सीन की दूसरी डोज लगा दी गई, जिससे पीड़ित गिरिजेश काफी परेशान हो गया है। लगभग छह दिन तक उसे तेज बुखार रहा और जुकाम और सांस लेने संबंधित दिक्कतों का भी मरीज को सामना करना पड़ा है। इस लापरवाही से युवक की जान भी जा सकती थी, लेकिन गनीमत ये रही कि युवक की जान नहीं गई। दरअसल पूरा मामला आपको बता दें कि आईसीएमआर की ओर से जारी गाइडलाइंस के मुताबिक वैक्सीनेशन के दौरान इस बात का ख्याल रखा जाना बेहद जरूरी है कि जिस व्यक्ति को जिस वैक्सीन की पहली डोज लगी है उसी वैक्सीन की दूसरी डोज भी लगनी चाहिए। लेकिन जनपद गोंडा के स्वास्थ्य महकमे की ये एक बहुत बड़ी लापरवाही है जो देखने को मिली है। तो वहीं स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी स्वास्थ्य कर्मचारियों की गलती को मान रहे हैं। वहीं रुख करेंगे अगली खबर की ओर, जहां लीलापुर थाना क्षेत्र के गोलहिया माइंस में खदान पर एक महिला और उसके तीन बच्चों की लाश मिलने से हड़कंप मच गया है। मृतक लालापुर थाना क्षेत्र के ही बसहाई गांव के रहने वाले हैं और आपको बता दें कि घटना का कारण फिलहाल स्पष्ट नहीं हो सका है। पुलिस ने इस पूरे मामले की छानबीन शुरू कर दी है, तो मृतकों की पहचान भी की गई। बता दें शवों को पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए भी भेज दिया है। और खबर एटा से है, जहां ऑक्सीजन न मिलने को लेकर तीमारदार और क्लिनिक स्टाफ में जमकर मारपीट हो गई। तो वहीं मारपीट में तीमारदार और तीमारदार घायल हो गया। इसके साथ ही तीमारदार का आरोप यह भी है कि क्लिनिक स्टाफ ने अवैध तमंचा दिखाकर उसके साथ मारपीट को अंजाम दिया। इसके साथ ही आपको बता दें इसके बाद मरीज साथ आए और तीमारदार लोगों ने डॉक्टर के क्लिनिक पर जमकर हंगामा काटा। साथ ही आपको बता दें इसके बाद वहां से पीड़ित तीमारदार कोतवाली पहुंचे और पुलिस स्टेशन जाकर अपनी शिकायत दर्ज कराई गई, लेकिन पुलिस की तरफ से भी कोई कार्रवाई ना किए जाने का आरोप सामने आया है। साथ ही गुस्साए तीमारदारों ने अब एसएसपी कार्यालय का घेराव कर लिया है और न्याय की गुहार लगाने लगे। पूरा मामला कोतवाली नगर क्षेत्र के नन्हूमल चौराहे के आनंद राठौर क्लिनिक का बताया जा रहा है।
जो डॉक्टर है आनंद राठौर, उसी ने धक्का मारा, मेरे सर में सर फूट गया है।
क्यों मारा? क्या था पूरा कारण?
मैं बचा रही थी, बीच बचाव कर रही थी, मेरे भाई से जराबाजी हो गई थी उसी से।
किस बात पे हुई थी?
मम्मी को मतलब ऑक्सीजन पहले बोल दी कि ऑक्सीजन दे देंगे, फिर मना करने लगे।
क्या समस्या थी आपकी माँ को?
मम्मी को मतलब है तो इन्फेक्शन, लेकिन कल से उन्हें पता ना ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ गई थी, सांस नहीं ले पा रही।
तो आपके साथ मारपीट किन लोगों ने की?
डॉक्टर ने, कंपाउंडर वगैरह थे उन्होंने।
तो आपके शरीर में चोटें भी आई हैं क्या?
जी हाँ, सर में आई।
मामले की शिकायत पुलिस में की आपने?
हाँ की है।
क्या किसी गिरफ्तारी हुई है अभी तक?
नहीं तो।